नमस्कार, मेरा नाम अभिजीत है और आप DTW 24 News देख रहे हैं। बिहार में कोरोना संक्रमण के खौफ के बीच भले ही विपक्ष विधानसभा चुनाव के लिए तैयार ना हो, लेकिन चुनाव आयोग और सत्ता पक्ष ने इसको लेकर जमीनी स्तर पर तैयारी तेज कर दी है। इसको लेकर ईवीएम की फर्स्ट लेवल चेकिंग भी शुरू कर दी गई है। बिहार में विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर चुनाव आयोग ने ईवीएम की फर्स्ट लेवल चेकिंग शुरू कर दी है। राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के मौजूदगी में एफएलसी के लिए जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को निर्देश दे दिए गए हैं। आने वाले दिनों में मॉक ड्रिल के लिए आयोग ने राजनीतिक दलों से सकारात्मक सहयोग की अपील की है। इसके अलावा चुनाव प्रचार से लेकर मतदान के लिए तैयारी पर राय भी मांगी है। फिलहाल भेल के इंजीनियरों द्वारा ईवीएम और वीवीपैट की जांच कराई जा रही है। मतदान से पहले फिर ईवीएम की चेकिंग कराई जाएगी। ईवीएम की चेकिंग के बाद मॉक पोल भी कराया जाएगा। जिला निर्वाचन कार्यालय के नामांकन सेल में कर्मियों का प्रशिक्षण वीडियो कॉन्फ्रेंस से शुरू हो गया है। उन्हें यह बताया जा रहा है कि नामांकन के दौरान किन किन पहलुओं पर ध्यान देना है, कैसे नामांकन की प्रक्रिया पूरी की जाएगी और किन आवश्यक कागजात की जरूरत होगी। वहीं दिव्यांग मतदाताओं के लिए चुनाव आयोग ने पोस्टल बैलेट की सुविधा देने की बात भी कही है। दिव्यांग मतदाताओं के अलावा 80 वर्ष से अधिक उम्र के वोटरों को भी यह सुविधा मिलेगी। होम क्वारंटाइन में रहने वाले कोरोना मरीजों को भी पोस्टल बैलेट से मतदान करने की सुविधा दी जाएगी। चुनाव आयोग ने दिव्यांग मतदाताओं की मदद के लिए पीडब्ल्यूडी ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए कोई भी दिव्यांग व्यक्ति नए मतदाता के रूप में अपना पंजीकरण करा सकता है, बूथ बदलने और सुधार के लिए आवेदन कर सकता है। ऑनलाइन अनुरोध प्राप्त होते ही बीएलओ उनके घर आकर आवश्यक औपचारिकता पूरी करेंगे। इस नए ऐप के माध्यम से दिव्यांग मतदाताओं की हर समस्या का समाधान संभव हो पाएगा। यह ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए DTW 24 News. और अगर आप हमारे न्यूज़ को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।